Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी सुबह का टाइम है, अभी सुबह के ना ग्यारह बज गए होंगे और मैं यहाँ पे मशीन लगाने आ गई थी क्योंकि आज ना दीदी की तबीयत थोड़ा सा ठीक नहीं है, उसको मॉर्निंग से ही बहुत ज़्यादा वीकनेस फील हो रही थी। तो उसने सुबह का काम तो अपना करा जो भी क्लीनिंग वगैरह का होता है, और हम लोग भी काफ़ी लेट ही उठे थे आज। दीदी तो टाइम से उठ गई थी क्योंकि उसका जो छोटा वाला बेटा है उसको जाना होता है स्कूल, वो स्कूल जा चुका था। और बच्चों के साथ होता है ना, तबीयत आपकी कैसी भी हो पर काम जो है मॉर्निंग के हमें करने ही होते हैं। तो मॉर्निंग के काम वगैरह करके ना वो रेस्ट करने के लिए लेट गई थी। तो मैंने नहाया तो सोचा क्यों ना मशीन लगा दूँ, क्योंकि मुझे कल या परसों में घर भी जाना है, अपने मायके जाना है और अब देहरादून जाने का टाइम बहुत नज़दीक आ गया है। छुट्टियाँ जो है बच्चों की ख़त्म हो गई हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप अक्रिस और सानू की मस्ती देखिए। सानू बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था अक्रिस को, बोल रहा था कि मुझे अपनी नोज़ को ना मुंह में डालने दे, मुझे खेलने दे। वो ना छोटे बच्चे जब उनके तीत आने वाले होते हैं ना तो उनके मसूड़े बहुत ज़्यादा खुजली खुजली से करते हैं ना, तो वो बहुत परेशान कर रहा था उसे कि मुझे अपनी नोज़ को मुंह में डाल के काटने दो। <laughs> तो इसीलिए वो रो रहा था जब अक्रिस वहाँ से हट गया। तो देखिए यहाँ पे मैंने मशीन वगैरह लगा दी क्योंकि मैंने नहाया ना तो तुरंत मशीन भी लगा दी, क्योंकि अभी जाने का टाइम है। तो सोचा क्यों ना जो भी गंदे कपड़े हैं उनको धो दूँ, और नहाने के बाद नहीं तो ना कपड़े आजकल मैं ऐसे ही दीदी के मशीन में डाल देती हूँ। तो दीदी जब भी मशीन लगाती है तभी जो है कपड़े सारे एक साथ धुलते हैं। और मशीन एक साइड लगा दी है, दूसरी साइड जो है मेरी छोटी वाली सिस्टर जो है वो बना रही है रोटियाँ। और इसके हाथ की रोटियाँ ना हमारे घर में सबको पसंद है, ये रोटियाँ काफ़ी अच्छी बनाती है, तो इसलिए बस वो रोटियाँ बना रही है। और मैंने बोला आज मेरे को भी खिला दे अपने हाथ की रोटियाँ, फिर तो वो अपने ससुराल चली जाएगी, मैं अपने ससुराल चली जाऊँगी, फिर पता नहीं दोबारा हमारा कब मिलना होगा। क्योंकि ऐसे ही होता है ना, अब तो जैसे मेरे बच्चे स्कूल जाने वाले हैं और बार बार मैं नहीं आ सकती हूँ, और उसका बेटा बहुत छोटा है तो वो भी कमी आए आएगी अभी हमारे पास या फिर दीदी के घर पे या मम्मी के घर पे, इतना नहीं हो पाता है छोटे बच्चों के साथ। तो बस एक दो दिन और है साथ में, इतनी दिन कब एक साथ निकल गए ना पता ही नहीं चला सच में। और अब जाने का टाइम नज़दीक आ रहा है ना तो बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है सोच सोच के कि अब हम सबको अपने अपने घर जो है वापस जाना है। और इतने दिन में हमने दीदी के घर में बहुत ज़्यादा मस्ती करी, आप सबने देखा भी होगा कितना ज़्यादा मज़ा किया हम सबने साथ में। कब सुबह से शाम हो जाती है ना पता ही नहीं चलता एक साथ। और चलिए दोबारा जब भी बच्चों की छुट्टियां होंगी या तो दीदी लोग, मेरी छोटी वाली सिस्टर जो है इनको कभी बुलाऊंगी देहरादून, तो या तो ये आएंगे या फिर अब देखो मैं कब आ पाती हूँ। तो फ़िलहाल तो अभी कपड़े मैंने जो है वो धो दिए हैं और अब जो है इनको छाल भी लेते हैं हाथ से ही। और पानी इतना ज़्यादा ठंडा था ना, मतलब मन नहीं कर रहा था पानी पर हाथ लगाने का। और दीदी के जहाँ दीदी का फ्लैट है ना इस साइड धूप बहुत कम आती है, मॉर्निंग में ही आती है हल्की सी, उसके बालकनी में तो बिल्कुल नहीं आती, बहुत कम जो। और धूप जो है छत में ही सेकने जाना पड़ता है। और देखिए यहाँ पे हो गया है नेक्स्ट डे दिन का टाइम और मैं आ गई हूँ घर पे, मम्मी के घर पे आ गई हूँ। मैं कल यहाँ पे आई थी और फिर मैं जो है ना अपने नंद के वहाँ पे चली गई थी और अभी जो है मैं अपने नंद के वहाँ से आ रही हूँ। तो मैंने नंद के वहाँ पे बिल्कुल भी वीडियो शूट नहीं करा क्योंकि हम वहाँ बहुत लेट पहुँचे थे रात को, साढ़े नौ दस बजे हम लोग पहुँचे रात को। फिर वही हो जाता है डिनर वगैरह का टाइम और एक रात के लिए ही गई थी ना, तो किसी के घर पे जा रहे हो तुरंत आप वीडियो बनाने में लग जाओ तो अच्छा भी नहीं लगता ऐसे। और मॉर्निंग में हम निकल भी गए थे दस साढ़े दस बजे ना हम निकल गए थे वहाँ से, क्योंकि काफ़ी दूर है मम्मी के घर से मेरी नंद का घर, तो बहुत टाइम लगता है आने जाने में, डेढ़ दो घंटा लग जाता है आराम से। और अभी मैं अपनी नंद के वहाँ से आई तो कपड़े वगैरह भी चेंज कुछ नहीं करे, मम्मी ने तुरंत चाय बना दी थी, चाय वगैरह पी रही हूँ मम्मी पापा के साथ बैठ के। और हस्बैंड आ गए हैं देहरादून से हमें लेने, कल वो आए थे हमें लेने के लिए और वो अभी चले गए थे छत पे रेस्ट करने, थोड़ा धूप सेकने के लिए। और देखिए अब मैं थोड़ा अपने कपड़े वगैरह चेंज कर लेती हूँ क्योंकि इधर उधर से आओ ना, जब तक कपड़े चेंज ना करो तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और फिर यहाँ पे थोड़ा बहुत मम्मी पापा ने आज मेरी पसंद की सब्ज़ी बना रखी है, राजमा राइस बना रखा है। तो उसका कॉल आ गया था मेरे पास, तो लंच करने आ जाएगी या कब आएगी, तो मैंने बोला मैं लंच पे आऊँगी। तो उसने बोला कि क्या बनाना है, तो बस मैंने बोला राजमा राइस बनाना। तो यहाँ पे राजमा राइस मम्मी के हाथ की मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मायके में आके ना मम्मी के हाथ के राजमा राइस मैं कभी मिस नहीं करती हूँ। मैं हूँ चाहे मेरी और बहनें हैं, कोई नहीं मिस करता मम्मी के हाथ की राजमा राइस। और रोटियाँ ना मम्मी नहीं बना पाती है, बना तो लेती है पर वो रोटियाँ बनाना जब से हम बड़े हुए फिर जो है भाभी आ गई थी, फिर मम्मी का रोटी वगैरह बनाने का काम बहुत कम हो गया है, तो मम्मी नहीं बनाती। दिन में भी जैसे पापा रोटियाँ खाते हैं ना, तो पापा अपने लिए कितनी बार खुद ही बना लेते हैं क्योंकि पापा को चाहिए होती है एकदम पतली पतली सी रोटी और मम्मी इतनी पतली रोटी नहीं बना पाती है। और पापा को तो सारे काम आते हैं, आप कुछ भी करवा लो पापा से। तो अभी फ़िलहाल मैं थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं पापा के लिए रोटियां बनाऊं, क्योंकि पापा रोटियां ही खाते हैं, उनको थोड़ा सा शुगर का प्रॉब्लम है ना। और मायके में आके ना मेरा भी मन रोटी चावल सब कुछ खाने का कर जाता है दिन में भी। वैसे मुझे भी हैबिट है दिन में चाहे एक बाइट मिले चाहे आधी रोटी हो, तो रोटी खाना मुझे भी पसंद है। तो देखिए यहाँ पे रोटियां बन गई थी और सब लोगों ने लंच कर लिया है, हस्बैंड ने, भैया लोगों ने और पापा, सब लोगों ने लंच कर लिया, बच्चों ने भी। अब यहाँ पे मैं और मम्मी लंच करेंगे। तो मम्मी अभी फ़िलहाल सबको खाना दे रही है। तो मायके में आके मम्मी के हाथ का खाना मिलता है ना, जब मम्मी सर्व करके देती है खाना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरे में ना ये चीज़ है भी, चाहे मैं कितना भी खाना बना लूँ, अगर कोई सर्व करके दे दे, हमारी थाली लगा के दे देना, तो खाने का ना भूख और ज़्यादा बढ़ जाती है, अच्छा लगता है। हमेशा अपने हाथ के खाना खा खा के ना मैं बोर हो जाती हूँ सच में। तो चलिए फ़िलहाल जल्दी से मायके के मज़े लेते हैं लंच, और फिर तो चले जाना है एक दो दिन में, फिर वही अपने हाथ से ही सब कुछ करना है। फ़िलहाल आज की वीडियो को यहीं पे एंड करूँगी। I hope आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं आप सबसे मिलूँगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखिए। Bye bye and take care.